प्रणाम अब रहीम मुश्किल पड़ी गाढ़े दो काम साचे से तो जग नहीं जूठे मिले नराम गाढ़े दो उपाम साचे से तो जग नहीं जूठे मिले नराम डर मत जाना ऐसा नहीं है कि सच्चों के लिए जग नहीं है सच्चों के लिए जग है पर जूठा जग नहीं है जब कहा है कि साचे से तो जग नहीं जूठे मिले नराम तो ऐसा भ्धम हो सकता है जैसे कि कहा जा रहा हो कि जूठे राम से चूठते हैं और सच्चे संसार से चूठ जाते हैं सच्चे संसार से नहीं जूठते हैं सच्चे तो जग नहीं इसको ऐसे पढ़ो कि साच्चे को जूठा जग नहीं बहुत लोग आते हैं और कहते हैं कि सच्चाई की बात विलकुल ठीक है खरी है लेकिन जग छोड़ा भी तो नहीं जाता सच कि ऐसी कोई अनिवारता नहीं कि तुम संसार छोड़ दो सच में अनिवारे बस ये है कि तुम छूट को और भरम को छोड़ दो और छूट और भरम के विना भी संसार है तब संसार ही स्वरग है दिक्कत बस ये है कि हम छूट में जीने के ऐसे आदी हो चुके है कि हमने संसार का आशे ही जूठा संसार लगाया है संसार मने जूठा संसार जैसे कोई गंदा पानी पीने का इतना आधी हो चुका हो कि उसके लिए पानी का अर्थ ही हो गया हो दूशित पानी अब वो दूशित पानी को दूशित पानी नहीं कहता वो उसे सिर्फ पानी कहता है वो अब पानी ही किसको कहता है? दूशित पानी को तो उसके सामने से जब उसका पानी हटाया जाएगा तो उसको लगेगा जैसे पानी ही हटा दिया गया पानी की संभाव नहीं हटा दिया गया नहीं ऐसी बात नहीं है दूशित पानी हटाया गया है दूशण के बिना भी पानी हो सकता है होना चाहिए वही होना उचित भी है अचरज तो ये कि तुमने कैसे दूशित पानी के साथ समझाता कर लिया और तुमने कैसे दूशन को ही जलका परियाय बना दिया ये दुनिया में व्याप्त बड़ी से बड़ी भ्रांति है कि जो सच की रहा पर चलते हैं उनसे संसार छूट जाता है और इस भ्रांति के कारण कितने ही लोगों ने सच से किनारा कर लिया कितने ही मावाप बच्चों को जहां गरंतों गुरुवों की ओर जाते देखते हैं तो बेचैन और भैभी थोटते हैं उनको लगता है जो सच की और चला उसका संसार छूटा दोस्तियार सलाहे देते हैं अरे चल मत देना तुम कहीं अध्यात्म की राह पर दुनिया के किसी काम क्यों नहीं रहोगे संसार वे मुख हो जाओगे प्रशलित माननेता ही ऐसी है लोग संस्कृति में मुहावरा ही कुछ ऐसा बैठ गया है पत्नी को भजन करते देखे पति भैभीत हो जाएगा पत्नी को ध्यान करते देखे पत्नी आशंकित हो जाएगी संसार छूटा इसका तुरंट ऐसी भावनामन में उठती है संसार नहीं छूटा दुराओ जूटा संसार छूटा लेकिन जूटा संसार छोड़ने को तो वो राजी हो जिसे संसार में जूट नजार आता हो पहली बात और दूसरी बात जिसे सच की कोई आस बची हो हम बड़े हताश हो चुके हैं हमने हतियारी डाल दी हैं हमने गलत जगह समरपन कर दिया है हमारे मन में कोई उमीद कोई संभावना ही नहीं बची है कि एक मुक्त आनन्दित प्रकाशित जीवन भी जिया जा सकता है चुकि हमारे चारों और करोडों हैं जो अंधेरे में ही गुजारा कर रहे हैं तो हमने ये मान ही लिया है कि जीने का मतलब ही है अंधेरे में, अज्ञान में, अश्रद्धा में, संदेह में, जीवन भिताना और ठोकरे खाना अंधेरे की हमारी धारणा से हटकर यदि कभी कोई बात उठती है, कभी कोई संभावना खुलती है तो हम अचकचा उठते हैं हमें डर लग जाता है हमें लगता हमारे साथ धोखा हो रहा है उसी दृष्टांत पर वापस आओ तुम यदि दूशित पानी पीने के ही आदी हो और जीवन में तुम्हें साफ पानी की बूंद भी नसीब नहीं हुई है तो जब कोई तुम्हें सच जल देगा तो तुम्हें तुरंत लगेगा कि तुम्हारे साथ तो धोखा हुआ तुम कहो कि जो चीज तुम मुझे दे रहा है उसकी हस्ती ही नहीं तुम मुझे चल रहा है तुम कहरा है ये पानी है अरे पानी तो सिर्फ ऐसा होता है जैसा मैं पी रहा हूँ, जैसा मेरे पुर्खों ने, पडोसियों ने, मेरे समाज ने पिया पानी का नाम ही है मलिन पानी तु तुरंट तुम शक करते हो सफाई पर, सच्चाई पर यह कितनी विद्रूप बात है गंदगी पर शक नहीं जाता, क्योंकि गंदगी अब स्विकार है गंदगी ही सामान्य है, गंदगी ही ढर्रा है और रिवाज है सफाई कहीं दिख जाए तु तुरंट संदे उठता है, कि जूट है जरूर कुछ यूँ ही देख लो न तुमारे पास आकर कोई कहे कि फलाना धोंगी है और धूर्थ है और ठग है तुम्हें मानते देर नहीं लगेगी, तुम कहोगे जाहिर सी बात है ऐसे तो सभी होते हैं, तो वो भी होगा लेकिन कोई तुमसे आकर के कही नहीं साब वो जो उधर है, वो साफ है, निस्वार्थ है निर्मल है, निर्भय है तुम कहोगे रे जाने दीजिये, ऐसा भी कोई होता है बोलो, तो देख लो कि तुम्हारी धारणा में क्या बैठ गया है सामान्य बनके, क्या बैठ गया है सामान्य बनके दूशन, गंदगी, उसको तुम सामान्य बानते है जबकि वो सामान्य नहीं है, जब सुभाव ही है सुच्छता, निर्मलता तो दूशन को तुम सामानने कैसे कह सकते हो सच्चे का जूट छूटता है सच्चे से संसार नहीं छूटता और धुरा रहा हूं कि जब संसार है मात्र और संसार का जूट नहीं है तब तुम्हें स्वर्ग नहीं खोजना पड़ता दुनिया नर्क इसलिए नहीं है कि दुनिया खराब है दुनिया नर्क इसलिए क्योंकि तुम दुनिया को पहचानी नहीं पाए तुम जूटी दुनिया में जी रहे हो तुम दुनिया कभी देखते ही नहीं तुमारी आँखों पर काला परदा पड़ा हुआ है तुम दुनिया के नाम पर सिर्फ अपने प्रक्षेपित जूट देखते रहते हो तुमने क्या कभी वो देखा है जो सामने है तुम्हारे वस्तुगत तथ्य की तरह तथ्य तो कभी दिखता नहीं तथ्य के नाम पर हम अपनी ही आँखों से प्रक्षेपित जूठों को देखते रहते हैं सोरचित प्रवंचना में फसे रहते हैं जैसे हमारी ही आँखों से एक जाल प्रच्छेपित होता हो और हम ही उसमें फस जाते हो कहां हमें कभी दिखा है कि दुनिया क्या है इंसान को कभी इंसान की तरह देखा है क्या इंसान माने मेरा और पराया इंसान माने मेरे धर्म का ये दूसरे धर्म का इंसान माने मेरा दोस्त या मेरा दुश्मन कभी इंसान को इंसान की तरह देखा है क्या हर इंसान के उपर तुमने परची चिपका रखी है कि फलाना महत्तुपूर्ण है फलाना गयर महत्तुपूर्ण है कुछ भी तुम्हारे लिए कभी वस्तुपरक तोर पे कुछ हुआ है कपड़ा कभी कपड़ा होता है या तो मेरा कपड़ा होता है या मेरा नहीं होता है या तो नया होता है पुराना होता है कोई कपड़ा है जिसके साथ तुमारी कुछ न कुछ सम्रति न जुड़ी हो और जिस कपड़े के साथ तुमारी सम्रति जुड़ गई अब वो कपड़ा कहा रहा अब या तो तुम उसको संजो के रखोगे 20 साल तक या तुम उसे देखते ही नफरत से भरोगे कि देवी जी आई है कि मैंने पूछा क्या कर रही थी होली जला रही थी कहोली तो अभी है नहीं जितने कपड़ उसने दियते सब जला दिये मैं रिष्टा टूटा तो कपड़े भी छूटने चाहिए गांधी जी सिखा गए थे ना विदेशी वस्तरों का दाह करना तो जब वो परदेशी हुआ तो उसके वस्तर भी परदेशी हुए गांधी जी की सीख पे चल रही है सारे विदेशी वस्त्रों का दहन करो वस्त्र वस्त्र थोड़े हैं तुम्हारे लिए वस्त्रों के साथ भी तो तमगे चस्पा है हर चीज में अर्थ भर रखे हैं हर चीज के साथ कहानिया जोड रखी है हर चीज के साथ नाम चिपका रखें ये धारणा वो मानने ता जीने के लिए चेतना की दयुरती कहा है इस्मृतियों का भंडार काफी है सामने क्या है वो देखने के लिए धृष्टि की बोध की चेतना की ध्यान की आवश्यक्ता क्या है हमें पहले ही सब पता है इस्मृति के गुदाम में हाट डालो और जो चाहिए निकाल लो सामने क्या है प्रत्यक्ष क्या है ये हमने जाना कहा तो दुनिया का हमें कुछ नहीं पता है दुनिया के नाम पे हमें जो कुछ पता है वो जूट भर है रहीम कह रहे हैं जूट छूटेगा जिसे सच से प्यार हो जाता है उसको बड़ी अकुलाहा तुटती है पुराने में जीने में क्योंकि सच पुराना तो कभी होता नहीं वो तो बार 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 प्रयोग करता है वो तो बार बार कहता है कि चेतना का अपमान है धारणा बद्ध होके जीना स्मृति वश होकर जीना तो निश्चित रूप से चुनाव तुम्हे करना है पर सत्य और संसार के मद्ध नहीं ये बड़ी मायावी धारणा है कि या तो सत्य ले लो या संसार ले लो जैसा हमने कहा इसी धारणा के चलते अधिकान्ष लोग सत्य से डरे रह जाते हैं वो कहते हैं कि सत्य की तरफ चले तो संसार गया नहीं ऐसा कुछ नहीं है भाई संसार भी सत्य के ही आधार पे खड़ा है तो ऐसा थोड़े ही है कि या तो ये लो या तो वो लो आईदर और स्थित थोड़े ही है आरीवा समझ में जो सच की राह चलता है उसको इनाम ये मिलता है कि वो ज्यादा से ज्यादा सच्चे संसार में रहना शुरू कर देता है हम सब अलग-अलग संसारों में रहते हैं इतना तो समझते ही हो तुम्हारी दुनिया और तुम्हारी दुनिया और तुम्हारी दुनिया और तुम्हारी दुनिया तुम्हारी दुनिया तुम्हारी तुम्हारी दुनिया तुम्हारी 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 तु समझो बात को किसी चीज को देखने में और किसी चीज का सपना लेने में अंतर है या नहीं है बोलो तुम एक चित्र के सामने बैठे हो दिवार पे टंगा है एक चीज है कि उसको देखा दूसरी चीज है कि आखे तो खुली है उसको देख रही है पर उसको देख करके तमाम कलपनाएं और किसे उड़ा रहे हो और उससे आगे की भी एक तीसरी चीज है कि उसको देखते देखते सो गए और अब सपने में चित्र साकार सजीव हो गया है तुमारे लिए चित्र उड़ रहा है चित्र गार रहा है चित्रव सब कुछ कर रहा है जो तुम्हारी वृत्तियों को पसंद है होता है ना सच की तरफ चलोगे तुम्हारी दुनिया सच्ची हो जाएगी दुनिया सच्ची हो जाएगी मजे में रहोगे जूठी दुनिया है यदि तुम्हारी तो ठोकर ही खाओगे क्योंकि दुनिया की हकीकत तो तथे हैं और तुम जी रहे हो फंतासियों में तुम आकाश में फूल खिला रहे हो जिनकी कोई जण नहीं जिनका कोई आधार नहीं पर फूल खिले हुए हैं आसमान में टंगे हुए हैं फूल और तुमें बहुत प्यारे हैं मेरा प्यारा आकाश कमल ऐसे फूल को तो मुर्जाना भी नहीं पड़ेगा वो तो पलक ज्पकते विलुप तो मात रहोगा असली फूल तो कम से कम मुर्जाते मुर्जाते मुर्जाता है ज़रा तुम्हें चेतने का समय तो दे जाता है आकाश कमल तो गया गया इसी लिए फिर हमें जटके लगते रहते हैं और ऐसे जटके लगते हैं कि फिर खोज रहे हैं कहां गया मेरा प्यारा आकाश कमल वो था कब वो था कब जिनेरे जीवन में जटके लगे हों वो जान ले कि आस्मान की और देखते देखते आँखे बंद कर ली और उसके बाद आस्मान में प्रच्छेपित करना शुरू कर दिया सब लो देखो पांच शरावी लिटा दो यहीं जैवीन पे और उपर आस्मान है उसमें कुछ नहीं खाली और दुनिया का ऐसा कुछ नहीं है जो उन शरावीयों को उस आस्मान में न दिख जाए खाली स्थान है आकाश बिल्कुल खाली है न वहां कुछ है कहो वहां कुछ है पर पांच शरावी लिटा दो उनको बोलो उपर देखो बताओ क्या क्या है भोडा, गधा, बकरी, आदमी, औरत, रुपया, पैसा जो जो काओगे उनने सब वहां दिखेगा और रो भी लेंगे, हस भी लेंगे, कोई कहेगा देखो धन की वर्शा हो गई सिक्के बरसे हो सब भर लिए मैने जेब में वह आसमान से उसके बरस रहे हैं एक रोर आए क्याना हो आसमान में सड़क जाती है उस पर देखा अभी मैने है मैने महभूबा मेरी भगी चली जा रही है अब पकड़ नहीं आएगी और रोर आए बैठके हमें कहां कुछ पता है फिर समझना हम देखते नहीं हैं हम रचते हैं हम प्रक्षेपित करते हैं हम सर्जते हैं देखना माने जो दिख रहा है उसका साक्षी भरोना उसे शिडखानी नहीं करना उसके उपर स्वयम को आरोपित न करना यह है देखना मात्र हम देखते कहां हैं हम तो स्वयम ही माया जाल रचते हैं और फिर कहते हैं हमने उसको देखा हमने उसको देखा और फिर जैसे मकड़ी अपने ही जाले में फस जाए जब फस जाते हैं तो कहते हैं देखो दुनिया कितनी खराब है यहां जाल ही जाल है वो जाल बुना किसने वो जाल बुना किसने खुद ने बुना तुम नहीं तो बुना सच्चे आदमी की दुनिया सच्ची हो जाती है सच्ची दुनिया में भरोसा है दिल का चैन है या चैनी जी सत्य के मतलब सच्चाई पर चलना या बिलकुल कुछ ज्यादा गहरा मतलब नहीं जो तुम को अपनी सीमित शक्तियों से ठीक लगता हो सच्चा लगता हो हिम्मत रखो उसका अनुपालन करने की पहली बात और दूसरी बात सदा विनम्र रहो कि तुम्हें जो भी ठीक लगता है वो आखरी सत्य नहीं अब ये दो परसपर विरोधी जैसी चीजे हैं पर इन दोनों का एक साथ पालन करना है जैसे रस्ती पर चलना हो बिलकुल संतोलन बना के पहली बात जो कुछ तुमने अपनी यात्रा के चलते अपनी जैविक प्रक्रति के चलते अपनी सीमित सामर्थे के चलते सत्य जाना हो उसको छोड़ना मत भले ही उसका साथ देने कि कोई भी तुम्हें कीमत अदा करनी पड़े छोड़ना मत उसको और दूसरी बात यह हमेशा याद रखना कि सत्य सिधान्त तो होता नहीं सत्य मान्यता तो होता नहीं तो जो कुछ भी तुम जानते हो सत्य के तौर पर वो कभी आखिरी नहीं हो सकता जो कुछ भी तुम्हें लगता है ठीक है कल को उसको साबित होना ही है कि वो बस राह की बात थी बीच की बात थी उसके आगे अभी और आस्मान है और आस्मान होंगे पर आज तो तुम्हें वो उपलब्ध नहीं न तो आज तुम्हें जो शिखर उपलब्ध है तुम उस पर द्रणता से आसीत रहो उससे नीचे मत गिरना कल को तुम और उचे उठना तो जहां पहुचना उसको पकल के रखना परसो और उचे उठना तुम निरंतर अपनी उन्नयन की यात्रा पर रहो तुम उर्धुगानी रहो और जिस भी मकाम पर, जिस भी शिखर पर जिस भी पड़ाव पर हो, जिस भी इस्थान पर हो उसके साथ नयाय करना, उसके साथ वफा करना जिस चीज को जान लिया कि ठीक है, उस पर अडिक रहना और जिस चीज़ को जान लिया कि गलत है उसके आगे कभी घुटने में टेकना बिल्कुल नहीं आरी बात समझे हमारे साथ त्रासदी ये नहीं है कि हमें सत्य का पता नहीं देखो आत्यंतिक और पून सत्य का पता तो कुछ हो भी नहीं सकता जीव हो तुम तुम्हें तो कुछ जलक ही मिलेगी तुम्हें तो कुछ सापेक्ष सत्य का ही पता होगा तुम्हारे सत्य में तो सदा तुम्हारे व्यक्तित तो के कुछ रंग घुले मिले होंगे तुम्हारा सत्य कभी विशुध तो होने नहीं वाला लेकिन जैसा भी है तुम्हारा व्यक्तित सत्य तुम उसके प्रति भी कहां निश्ठावान हो पाते हो ये है तुम्हारी तरह सदी समझना बात को बहुत लोग बैट करके परमेश्वर का जाप करते रहते हैं कि परम पूर्ण परिपूर्ण परमेश्वर मिल नहीं रहा वो नहीं मिल रहा तो कोई बड़ी बात नहीं हो गई असली सवाल दूसरा है असली सवाल ये है कि तुम्हें जितना भी मिला है तुमने उसका पालन किया क्या तुमने उसका पालन किया क्या तुम्हें जो गहराई से पता था कि ठीक है, तुमने उतना किया होता तो आगे की रहा भी खुलती, और नए क्षितिज खुलते, आस्मानों से बादल छटते, तुम्हारी हालत ऐसी है, कि जैसे कोई छोटा बच्चा, उसके सामने एक रोटी रख दी गई है, छोटी, उसको वो खा नहीं रहा और मांग ये कर रहा है कि, देखो जैसे बड़े से बड़े और भीमकाए से भीमकाए आदमी को, पांच बड़ी बड़ी रोटीयां रखी जाती है, वो हमारे सामने भी रखो, और उसके सामने नहीं रखी जा रही है, पांच बड़ी रोटीयां, तो वो छाती पीट रहा है और कह रहा है कि, देखो, जीवन असफल रह गया, पूर्ण नहीं मिला, तु अपूर्ण के भी काबिल है क्या, एक जो छोटी सी रोटी मिली थी, उसको तो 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 ने आत्मसात किया नहीं, उसको तो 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 ने ग्रहन किया नहीं, और तु बाते कर रहा है, लंबी, लंबी, उची, उची, तुम नहीं होगे परम, ज्यानी, ध्यानी, योगी, सिद्ध, कोई बात नहीं, क्षम में हैं सब, पर इस बात की कोई ख्षमा नहीं, कि वो छोटी-छोटी बातें जो तुम्हें सपश्ट थी, तुमने उनका भी अनुकरण, अनुपालन नहीं किया, तुम वहां भी छूट बोल गए, और अक्सर वो जूट तुम इसी नाम पे बोल गए, कि जब मुझे आखरी सत्य नहीं पता, तो मैं छोटे सत्यों का क्या क करूं, तुम छोटे हो, और जो विराठ हो तुम्हें उपलब्ध हो जाए, जवाब दो, और तुम तुले हुए हो कि तुम्हें छोटा ही रहना है, पर तुम चाहते हो कि जो महत्तम है, वो तुम्हारी जोली में आके गिर जाए, छोटा पहले ज़रा सबूत तो दे, विरा होने के अपनी आकांगशा का, छोटा एक कदम तो आगे बढ़ना नहीं चाहता, छोटा अपनी सीमाओं में जरा सा तो पसार सुईकार नहीं कर रहा, बस बातें वो कर रहा हैं असीम की, यह नहीं चलेगा, मैं नहीं पूछ रहा हूं कि तुमने, आखरी समाधी, पाई की नहीं पाई, मैं तो तुमसे पूछ रहा हूं कि जीवन में, जितनी शान्ति तुमको उपलब्ध हो सकती थी, तुम्हारी सारी कमियों और एबों के चलते भी, तुमने उतनी शान्ति से भी क्यों वंचित रखा अपने आपको? सवाल यह नहीं है कि गाड़ी सुपरसॉनिक गति से क्यों नहीं चली? सवाल यह है कि गाड़ी जब 80 या 100 की गति पर चल सकती थी, तो 10 और 20 की गति पर क्यों चलती रही? पर तुम कहते हो नहीं साहब, हमारी गाड़ी को तो जट विमान की तरह उनना चाहिए, और जट विमान की लच्छेदार बाते करते हुए, तुमने गति कितनी रखी हुई है? 10 और 20 की, तो मैं तुम पर कभी ये सवाल रखता ही नहीं हूँ, कि बताओ 800 और 1000 की गति क्यों नहीं हुई तुम्हारी, वो जब हो नहीं होगी तो होगी, परमात्मा जाने, कि कब उसका हाथ आएगा, और कब हमें भौतिक सीमाओं से पार, कोई शक्ति दे जाएगा, मैं तो ये जानना चाहता हूँ, कि जो भौतिक शक्तियां, जो साधारण क्षमताएं, तुमको उपलब्ध है, उनका इस्तिमाल क्यों नहीं किया, असी और 100 पे क्यों नहीं चले, तुम्हारी गाड़ी 10 और 20 पर क्यों घिसट रही है, ये बताओ ना, तुम कहते हो, नहीं मुझे तो जा करके, दुनिया भड़ के सम्मिलित फौज का मुकाबला करना है, ये तुम्हारी बाते हैं, और डरे बैठे हो, घर में घुमते चुहों से, एक चीटी आजाए, एक छिपकली आजाए, एक कौकरोच आजाए, तुम्हारी घिग्गी बन जाती है, और तलवार लेकिन तुम खूब भांचते हो, कहते हो, दुनिया के जितने देश हैं, उनकी जितनी सीमाए हैं, सब को इकठा करो, तब जाके वो सेना तयार होगी, जिसका सामना करने में कुछ मजा है, तब पीछे से जींगूर बोला, तुम भगे जोर से, अरे बाब, आरे, पूछा कहा भागे, तुम ले जा रहे हैं, विश्विद्ध में शिरकत करनी हैं, जींगूर से भगे हुए हैं, की बातें, प्रमाण, देखलो ठीक से, धोखा हो जाता है, चोट लग जाती है, अनपेक्छित घटनाएं, आहत कर जाती हैं, उम्मीदें टूट जाती हैं, जो कभी सोचा नहीं था, वो हो जाता है, माने, दुनिया का जो खाका तुम्हारे मन में खिचा हुआ था, वो नकली था, जूठा था, तुम जिस नक्षे पर चल रहे थे, वो नक्षा वास्तविक्ता का प्रतिनिधी था ही नहीं, तो तुमन नक्षा पकड़ रखा है, जमीन तुम देख नहीं रहे, बहुत लोग गाड़ी ऐसे ही चलाते हैं, सड़क कहां जा रही है, तो उन्हें कोई मतलब नहीं, हाथ में नक्षा है, उसको देख के गाड़ी चल रही है, अब नक्षा निकला नकली, अब वहां तुम्हें ले जा तुम्हें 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 तुम तथे तुम्हारे अनुसार नहीं चलते, तुम्हें बुरा लगता है, अरे अरे चोट लग गई, अंकार को चोट लग गई, तथे तो बड़ी चोट पहुंचाते हैं, कलपना, अपने अनुसार चलती है, जो चाहो कलपना करो, गई फलाने व्यक्ति के पास है, वो तुमसे बात नहीं कर रहा है, तथे क्या है, वो तुमसे बात नहीं कर रहा है, तो तुमने खा तथे को छोड़ो, आख बंद करो, कलपना करना शुरू करो, कि हम उससे मिले हैं, फिर जूला जूल रहे हैं, फिर गले मिल रहे हैं, फिर द विपना में वो व्यक्ति वही सारे काम कर रहा है जो तुम चाहते हो, तथ्य में ऐसा नहीं हो सकता है, तथ्य में वो व्यक्ति तुम्हारा गुलाम नहीं है, और तुम चाहते हो कि तुम गुलाम बनाओ, क्योंकि अहंकार ऐसा गुलाम होता है कि पूरी दुनिया को गुलाम चाहता है, जो घुलामी का आदी हो गया है, उसे आजाद लोग नहीं पसंद आते हैं, दुनिया भर को घुलाम बना लेना चाहता है, तथ्चे उमें जीना, उसे दमघोटू लगता है, तो फिर उनकलपना करता है, उसे धारणा बना लेता है, अब वो जाचना ही नहीं चाहे कर ली तो कर ली भाई ठीक अब कल्पना में सब कुछ वैसे ही हो रहा है जैसा हम चाहते हैं बुंगेरी लाल के हसीन सपने यह है जूटी दुनिया जन्हें सचाई से प्यार हो गया जूटी दुनिया फिर उन्हें फीकी लगने लगती है उन्हें स्वाधी नहीं आता गिर जाती है जूट जाती है वो कहते हैं जो भी तथ है मुझे बताओ ना फर्क नहीं पड़ता उससे मुझे चोट लगेगी कि वो मुझे भाएगा बात जो भी है बताओ क्योंकि उसके अलावा विकल्प नहीं है कल्पना तथ्य का विकल्प थोड़े ही हो सकती है भाई तथ्य एक छत्र है समझे नहीं बात को जिनको आस्मान से प्यार हो जाता है उपर वाले से प्यार हो जाता है वो जमीन पर तथ्यों में जीना शुरू कर देते हैं और जिनको उससे प्यार नहीं सत्य से प्यार नहीं वो जमीन पर जीते हैं कल्पनाओं में सचे आदमी और जूटे आदमी में ऐसे ही भेद कर किसी से पूछने की धरूरत नहीं है कि बता बेटा तुझे परमात्मा से प्यार है कि नहीं है ये शब्दों का खेल थोड़ी है कि कोई क्यारा नहीं है इससे कुछ सिद्ध नहीं होता जीवन परख लेना जिसको देखो कि भौतिक जीवन में यथार्थ पता करने का बड़ा आग रही है उसको जान लेना कि उपरमात्मा का प्रेमी है जो जमीन पर यथार्थ का आग रही हो वो आस्मान में सत्य का प्रेमी है सत्य का आग रही है और जो जमीन में तथ्यों से विमुख रहता हो जिसे कोई उत्सुकता ही ना हो कोई रुची ही ना हो ये पता करने में कि इस प्रथ्वी के इस विश्व के तथ्य क्या है माजरा क्या है चीज क्या है ये दुनिया जिसको ये जानने में कोई रुची ही ना जान लेना कि प्रत्वी पर उसे तथ्यों का कोई आग्रह नहीं है और आस्मान में उसे परमात्मा से कोई मतलब नहीं है दोनों बाते साथ साथ चलती है जिसे जमीन का पता है उसे आस्मान से प्यार है और जो जमीन के प्रति बेरुखी रखता है उदासीन है उसे आस्मान से के भी को इले ने ते, ने ने नहीं. पारी बात समझ में? बारी